Friends, welcome back to the channel. So आज हम करेंगे चैप्टर टेन रेंचेस। रेंचेस क्या होता है इसकी हमने ब्रीफ जो डेफिनेशन थी वो चैप्टर नाइन में देखी थी, सम इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस में। हम उसको एक बार दोबारा से रीड कर लेते हैं। If a system of forces is reduced to a single force R and a couple of moment K whose axis coincide with the direction of acting force, then R and K together are called wrench of the system and written as RK. क्या होता है रेंच? कि आपके पास सिस्टम में बहुत सारे फोर्सेस हैं और आपने उसको एक सिंगल फोर्स आर में रिड्यूस कर दिया टुगेदर विद उसके साथ क्या है, एक कपल ऑफ मोमेंट है जिसको आपने के से डिनोट किया। और जो आर की जो डायरेक्शन है, अगर इस लाइन पे आर है तो इसी पे, इस लाइन पे अगर आर है तो इसी पे आपका क्या एक्ट करेगा, के। के यहाँ पे क्या है, मोमेंट, कपल ऑफ मोमेंट। दोनों की एक्सिस क्या है, सेम है, दोनों की एक्सिस क्या रहेंगी, सेम रहेगी। और आर और के को टुगेदर आप क्या बोलते हो, रेंच बोलते हो। क्या बोलते हो, रेंच। और उसको लिखने का तरीका क्या होता है, आर कोमा के। ठीक है, ये हमारी रेंच की डेफिनेशन है। इसके बेस पे, रेंचेस के बेस पे आपकी बुक में इस चैप्टर में फोर आर्टिकल्स हैं, जिसमें से आप पूछते रहते हो ना कि दीदी इंपॉर्टेंट बता दो करो, इंपॉर्टेंट बता दो करो। देखो इंपॉर्टेंट सब कुछ होता है, अगर मैं हम कुछ भी स्किप कर दें और वो अगर एग्जाम में आ जाए तो फिर आपको लगेगा कि हमने ये छोड़ दिया था और ये आ गया। इस वजह से मैं आपको कुछ ऐसी शॉर्ट ही नहीं कहती कि यही इंपॉर्टेंट है, यही आएगा। बट मैं आपको एक बात कहना चाहूँगी, ये आर्टिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा आने के, इस वाले के और एक आर्टिकल और है वो, इन दोनों के बहुत चांसेस हैं, हो सकता है इन दोनों में से एक ज़रूर आए, आएगा ही वैसे तो, बट अभी हम ये नहीं कह सकते कि कौन सा आएगा। ये दो आर्टिकल ज़रूर करना है इस चैप्टर में। और एग्जाम्पल्स देखो, ये एग्जाम्पल कितनी बार आया हुआ है, ये कितनी बार आया हुआ है, ये भी कितनी बार आया हुआ है। ये चैप्टर है ना, इनकी एक एक तो यूनिट है। अब ये टेंथ और इलेवेंथ की एक हमारी टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की यूनिट है ना हमारे पास। यूनिट में किस कौन से कौन से चैप्टर हैं, रेंचेज, नल प्लेन्स और स्टेबल एंड अनस्टेबल इक्विलिब्रियम के, इन तीनों की हमारे पास फोर सेक्शन कवर होता है। तो हम यहाँ से रेंचेज और null lines and null planes करेंगे। इन चैप्टर्स में एक एक एक्सरसाइज ही है और ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, तो इनको स्किप मत करना। जो भी इंपॉर्टेंट है एटलीस्ट उसे तो प्लीज़ मत छोड़ के जाना। जैसे कि ये आर्टिकल है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और वो वाला आर्टिकल, तो इसे प्लीज़ अच्छे से कर लेना। देखो इस आर्टिकल में क्या है, इस आर्टिकल में अगर आपको डायग्राम समझ में आ जाता है कि डायग्राम कैसे ड्रॉ किया हुआ है तो आधा क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा। डायग्राम, इसकी थ्योरम क्या कहती है देखिए, to show that a given system of forces can be replaced by two forces equivalent to given system in an infinite number of ways and that the tetrahedron formed by the two forces is of given if is of constant volume. तो इस थ्योरम के दो पार्ट हैं। पहला पार्ट ये कहता है कि अगर एक सिस्टम में बहुत सारे नंबर ऑफ फोर्सेज हैं तो आप उन फोर्सेस को और नंबर ऑफ फोर्सेस को रिप्लेस कर सकते हो किससे, टू फोर्सेस से, और जो उसका सिस्टम है उन नंबर ऑफ फोर्सेस का वही उस फोर्स का सिस्टम रहेगा। और इसको रिड्यूस करने का तरीका कोई एक या दो नहीं है, इसके बहुत सारे तरीके हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ वेज। मतलब आपको ये चीज़ शो करनी है कि हम बहुत सारी फोर्सेस को दो फोर्सेस में रिड्यूस कर सकते हैं in a number of ways. पहला पार्ट तो इसमें ये है और दूसरा पार्ट ये है हमें प्रूव करना है show that the tetrahedron form by the two force is of constant volume, कि जो दो फोर्स हम लेके चल रहे हैं उनसे जो टेट्राहेड्रन फॉर्म होगा, जो टेट्राहेड्रन की शेप बनेगी, उसका जो वॉल्यूम होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, सेम होगा। ठीक है, सबसे पहले हम करते हैं इसका डायग्राम डिस्कस। इसका डायग्राम को आप कैसे ड्रॉ करेंगे, देखिए ये जो डायग्राम है ये थ्री डी है। थ्री डी हम नोटबुक में ड्रॉ नहीं कर सकते, मैं आपको समझा सकती हूँ बट मैं आपको विजुअलाइज नहीं करा सकती, आपको वो समझना होगा कि हमें कैसे करना है। ठीक है, देखिए इसमें हम सबसे पहले ड्रॉ करते हैं जेड एक्सिस। सबसे पहले हम ड्रॉ करते हैं हमारी जेड एक्सिस। जेड एक्सिस यहाँ पे देखो, ये हम क्या करेंगे, सबसे पहले ड्रॉ करेंगे जेड एक्सिस। जेड एक्सिस पे आपकी एक्ट कर रही है, क्या एक्ट कर रही है, एक तो आर यानी कि resultant force together with a couple of moment that is K. अब हमें क्या करना है, हमें इस आर को दो फोर्स में रिजोल्व करने, करना है, करना है। मैं मान लेती हूँ कि वो जिन दो फोर्सेस में मुझे इसको रिजोल्व करना है तो वो क्या है, R one and R two है। तो अगर मैं यहाँ पे आर वन है और अगर मैं यहाँ पे are to कर दूँ, यहाँ पे तो आर वन कर दूँ और यहाँ पे are to कर दूँ, मतलब ऐसे कि ये आपका पॉइंट है, अगर बीच में कोई पॉइंट है, अगर मैं ऐसे कर दूँ, बीच में आर वन are है, देखो अगर सिचुएशन ऐसे है, ये, ये, ये आर वन है, ये are to है, तो इन पे क्या होगा, अगर मैं इनको ऐसे रिजोल्व करूँगी तो एक ही पॉइंट पे तीनों फोर्स लाई करेंगे, और जब मैं इसके, इसके जो ये पॉइंट है ओ, इसके अराउंड मोमेंट लूँगी तो वो क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो कुछ है ही नहीं। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इन आर वन और इन are to को थोड़ा थोड़ा दूर पे लेना पड़ेगा, यानी कि थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस पे लेना पड़ेगा। Suppose this is your Z axis and here lies the point R. अब आपको इसको रिजोल्व करना है तो आप क्या करो, इसको थोड़ा सा डिस्टेंस पे लो। अगर मैं इसको ऐसे आर वन में रिजोल्व कर दूं और इस बुक के पीछे की तरफ, यानी कि अगर मैं इसको are to में, अगर मैं हम इसको ऐसे रिजोल्व करेंगे, देखो ऐसे कुछ इस तरह से, समझ रहे हो ना, हम इसको कैसे रिजोल्व करेंगे, कुछ ऐसे रिजोल्व करेंगे आर वन और are to में। तो देखो ये अगर जेड एक्सिस है तो ये वाई एक्सिस हो जाएगी आपकी। इसके, इसकी लाइन मैंने क्या करी, एक परपेंड, इसके ला-, एक पैरेलल लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर ली और आर वन को मैंने कहाँ पे रिजोल्व करा, यहाँ पे। ये कॉपी में मतलब कुछ इस तरह से है, इस तरह से, इस तरह से है ये पॉइंट, बट हम उस चीज़ को दिखा नहीं सकते तो मैं उसको ऐसे डिनोट कर रही हूँ। और एक पॉइंट मैंने लिया are to. अब are to क्या है, are to ऐसे है पीछे की तरफ कुछ, मतलब अगर ये नोटबुक है तो ये ऐसे पीछे की तरफ है, ठीक है, समझ रहे हो ना, ऐसे पीछे की तरफ आपको आर टू पॉइंट लेना है, ओके। तो अब देखो इतना हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसके पैरेलल हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली, इसके पैरेलल हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली, ये आपका आर वन है, ये आपका are to है। अब इसकी भी एक्स वाई जेड एक्सिस होंगी, ये तो इसकी एक्स एक्सिस हो गई, ये इसकी जेड एक्सिस होगी और नीचे इसकी वाई एक्सिस हो जाएँगी। इन द सेम वे ये इसकी एक्स एक्सिस है, ये इसकी जेड एक्सिस है, ये वाली। और वाई की बात करें तो ये पॉइंट पीछे की तरफ है, ये पॉइंट पीछे की तरफ है, तो इसकी जो वाई एक्सिस होगी नीचे की तरफ वो क्या होगी, नेगेटिव वाई एक्सिस होगी, क्योंकि ये पॉइंट ऐसे नीचे की तरफ लाई कर रहा है, यानी कि ऐसे लाई कर रहा है, तो ये इसकी नेगेटिव वाई एक्सिस और ये इसकी पॉजिटिव वाई एक्सिस, ठीक है। अब देखिए, अब हमने अपनी मर्जी से इन पॉइंट्स को कुछ डिस्टेंस पे लिया है, तो वो डिस्टेंस भी हमें लेट करना पड़ेगा। Suppose that this distance is small a and this is small b, ये ओरिजिन से पास कर रहा है, that is point zero zero zero. और ये इस पॉइंट की बात करूँ तो मैं एक्स एक्सिस पे वाई और जेड के कंपोनेंट जीरो होंगे, that is a zero and zero. इस पॉइंट की बात करूँ मैं तो इसके, इसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो क्या होंगे, ये नेगेटिव वाई एक्सिस है तो minus b zero and zero. इतना क्लियर है? ये बात समझो। देखो ये आपकी पॉइंट बी है, ये आपका ऐसे are to नीचे की तरफ लाई कर रहा है, ऐसे कुछ ऐसे यूँ लाई कर रहा है। ये एंगल क्या बन रहा है आपका, बीटा, ये ऐसे है यूँ, तो ये वाला एंगल क्या बन रहा है आपका, बीटा बन रहा है, ठीक है। ये ऐसे है तो ये एंगल कितना बन रहा है, ये वाला एंगल कितना बन रहा है, बीटा, और इस तरह से ये वाला एंगल कितना बन रहा है, अल्फा, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसको रिजोल्व किया। रिजोल्व कैसे, देखो ये बेस है इसका और ये क्या है, एंगल अल्फा, तो बेस के साथ एंगल क्या बनाएगा, R one cos alpha, R one का कंपोनेंट है तो, और नीचे वाई एक्सिस के साथ एंगल क्या बनाएगा, R one sine alpha. In the same way यहाँ पे ये इसका बेस है बीटा, ये are to का कंपोनेंट है, तो ये एंगल क्या, ये कंपोनेंट क्या बन जाएगा, आर टू कोस बीटा, और ये वाला क्या बन जाएगा, देखो वाई एक्सिस की बात करूँ तो वाई एक्सिस पे क्या बनेगा, R two sine beta, but अगर मैं नेगेटिव की बात करूँ, नेगेटिव वाई एक्सिस में वो क्या बनेगा, minus R two sine beta. इतना क्लियर है? थोड़ा थोड़ा समझ में आया होगा आपको, पूरा नहीं आया होगा मैं मान सकती हूँ। अभी हम जब रीड करेंगे तो आपके जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। देखो सबसे पहले तो क्या किया आपने, let the given system be equivalent to wrench R की। सबसे पहले तो आपने सिस्टम में जेड एक्सिस पे एक रेंच लिया, रेंच मतलब रेंच की क्या, रेंच क्या होता है, आर की होता है, whose central axis is O Z, जिसके सेंट्रल एक्सिस क्या है, ओ जेड पे आपकी लाई कर रहे हैं तो इसकी सेंट्रल एक्सिस होगी ये, such that R is a resultant force, R यहाँ पे क्या है, resultant force along O Z, and K is the resultant couple about O Z. K क्या है कपल, आर क्या है force. Through O draw a line B A perpendicular to O Z. O से हमने क्या किया, एक लाइन ड्रॉ करी बी ए जो किसके परपेंडिकुलर थी, ओ जेड की, सच दैट इस तरह से कि जो ओ ए की वैल्यू है वो स्मॉल ए है और जो ओ बी की वैल्यू है वो स्मॉल बी है। Assume that, assume this line as axis of X, आपने इस लाइन को क्या एज्यूम कर लिया, एक्स एक्सिस, ठीक है, क्लियर है।
उसके बाद देखो suppose that the given system is equivalent to such forces R1 and R2 at A and B in such a way that the forces R1 and R2 lies in the plane perpendicular to OA and OB and make angle alpha and beta with OZ. ये कह रहे हैं कि सपोज करो कि जो R है वो रिजोल्व हो रहा है दो फोर्सेस में R1 and R2 और R1 और R2 कहाँ पे लाई कर रहे हैं? OA पे और OB पे, और एंगल क्या बना रहे हैं? अल्फा एंड बीटा, जो मैंने आपको बताया वही उन्होंने बताया हुआ है। इतना क्लियर है? डायग्राम क्लियर हो गया कि ये आपकी OZ axis है, इस पे रिजल्टेंट फोर्स है, ये कपल है, आपने R1 और R2 को रिजोल्व किया है इस तरह से। ये आपके किसमें प्लेन में, वाई जेड प्लेन में है, परपेंडिकुलर टू एक्स एक्सिस, ये भी वाई जेड प्लेन में है, perpendicular to X axis. R one angle बना रहा है अल्फा, are to angle बना रहा है बीटा, इसका नाम आपने दे दिया, ठीक है। ये ए है, ये बी है, ये स्मॉल ए है, ये स्मॉल बी है, इतना क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे इनको रिजोल्व। देखिए क्या करेंगे, हम इनको रिजोल्व करेंगे अलोंग ओ जेड। तो ओ जेड क्या है, ओ जेड ये है, ओ जेड ये है ना, तो ओ जेड पे आर वन का कोई कंपोनेंट है नहीं है, that is x axis पे वो क्या है, देखो आर वन की मैं बात करूं तो आर वन की कंपोनेंट मैंने क्या क्या रिजोल्व करे, आर वन कोस अल्फा और आर वन साइन अल्फा। अब आर वन कोस अल्फा किस पे है, जेड एक्सिस पे है ना, और आर वन साइन अल्फा किस पे है, वाई एक्सिस पे है, पर एक्स एक्सिस पे क्या इसका कोई कंपोनेंट है, नहीं है। तो एक्स एक्सिस पे आर वन का कंपोनेंट क्या है, जीरो है, वाई एक्सिस पे आर वन का component R one sine alpha है और जेड एक्सिस पे आर वन का component R one cos alpha है, ठीक है। अब आते हैं are to पे। Are to को भी हमने in the same way resolve किया, रिजोल्व किया तो एक्स एक्सिस के तो परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस पे इसका कोई कंपोनेंट नहीं है, तो इस पे क्या है, जीरो है। वाई एक्सिस पे इसका कंपोनेंट क्या है, minus R two sine beta, और जेड एक्सिस पे इसका कंपोनेंट क्या है, R two cos beta. Clear है इतना, इसके कंपोनेंट समझ में आ गए। अब इन कंपोनेंट्स को इकट्ठा लिख दो। एक्स एक्सिस के अलोंग देखोगे तो जीरो ही है, वाई एक्सिस के अलोंग क्या है, R one sine alpha minus R two sine beta is equals to zero, और जेड एक्सिस के अलोंग देखो R one cos alpha minus plus R two cos beta is equals to. अब हमने रिजोल्व देखो जेड एक्सिस पे आर का कंपोनेंट क्या है, आर है ना, एक्स एक्सिस पे आर का तो कोई कंपोनेंट था ही नहीं, ना ही वाई एक्सिस पे था, तो आर जेड एक्सिस पे आर का कंपोनेंट क्या है, आर खुद जेड एक्सिस पे है ना, ना तो वो एक्स पे है ना वो वाई पे है। हम रिजोल्व किसको कर रहे हैं, आर को कर रहे हैं। तो जब हमने इसको जेड एक्सिस के कॉरस्पॉन्डिंग रिजोल्व किया है, अलोंग रिजोल्व किया है, तो जब हम जेड वाले एक्सिस को ऐड करेंगे तो वो खुद किसके इक्वल होगा, आर के इक्वल होगा, क्योंकि हमने आर को इसके कॉरस्पॉन्डिंग इसके अलोंग रिजोल्व किया है। वाई पे ये जीरो था इसलिए हमने इक्वल्स टू जीरो रखा, बट जब मैं जेड एक्सिस की बात करूंगी तो मैं इसको इक्वल्स टू आर रखूंगी। क्यों रखूंगी वो समझ में आ गया, क्योंकि जेड एक्सिस पे इसका कंपोनेंट क्या है, आर है, ठीक है। ये इक्वेशन वन और ये इक्वेशन टू। अब, अब जो हमें निकालना है वो निकालना है मोमेंट। आपके बुक में डायरेक्ट किया हुआ है, देखो ये चीज तो हमने निकाल दी, बट आगे वाला जो स्टेप है देखो मोमेंट निकाल के इन्होंने सीधा बता दिया आपको कि मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, और उसके बाद जो इक्वेशन है वो सीधा लिख दी, तो आपको इसे समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं आपको बता देती हूँ कि मोमेंट निकालते कैसे हैं। देखिए सबसे पहले हम निकालेंगे आर वन की मोमेंट। तो आर वन की मोमेंट कैसे निकालते हैं? आई जे के कंपोनेंट, किसका? ए का कंपोनेंट। ए का कंपोनेंट क्या है यहाँ पे? A zero zero, A zero zero. और आर वन का कंपोनेंट क्या है? आर वन के कंपोनेंट है zero, R one sine alpha, R one cos alpha. ठीक है, हम मोमेंट निकाल रहे हैं ना आर वन की, किस पे? ए पे निकाल रहे हैं, तो वो कैसे निकलेगी? आई जे के, ए के कंपोनेंट्स और आर वन के कंपोनेंट। अब आई को यहाँ पे रखेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे जीरो जीरो, माइनस जे को यहाँ रखेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा? A R one cos alpha minus zero, plus K को यहाँ रखेंगे क्या आएगा? A R one sine alpha plus minus zero. तो आर वन के कंपोनेंट्स क्या आ गए? Zero minus A R one cos alpha and A R one sine alpha. Clear है इतना? समझ आ रहा होगा, कुछ भी नहीं समझ में आता तो प्लीज पूछ लेना, मैं आपको बता दूंगी। ओके, अब देखो हम निकालते हैं are to के कंपोनेंट्स। Are to किस पे लाई कर रहा है? बी पे। उसका फॉर्मूला क्या होगा? Determinant of I J K components of B and components of R two. तो बी पे क्या है? Minus B zero zero, minus B zero zero, और are to के कंपोनेंट्स क्या थे? Zero minus R two sine beta, R two cos beta, लिख दिया। अब हमने इसको सोल्व किया तो यहाँ से हमारे पास कंपोनेंट आए zero, B R two cos beta and B R two sine beta. Clear है? अब ये आर वन की मोमेंट आ गई और ये are to की मोमेंट आ गई। ये आर वन के आई जे के पॉइंट आ गए, ये are to के आई जे के पॉइंट आ गए, यानी कि ये एक्स वाई जेड और ये भी एक्स वाई जेड। क्लियर है? अब आर वन और are to की टोटल मोमेंट मैं लूंगी, total moment of R one and R two along X axis. तो एक्स एक्सिस के अलोंग आर वन भी जीरो, are to भी जीरो, तो total moment along X axis क्या हो जाएगी? जीरो। अब वाई एक्सिस की तरफ बात करते हैं, वाई एक्सिस पे मोमेंट क्या होगी? Minus A R one cos alpha plus B R two cos beta is equals to zero. ठीक है, अब जेड एक्सिस की बात करो, A R one sine alpha plus B R two sine beta is equals to zero नहीं होगा। अब जीरो क्यों नहीं होगा ये देखो, जेड एक्सिस पे मोमेंट, मोमेंट को कपल को हमने किसके डिनोट किया हुआ है? के से डिनोट किया हुआ है, और वो के किस पे लाई कर रहा है? जेड पे लाई कर रहा है। मतलब कि जेड एक्सिस के अलोंग मोमेंट का अगर कोई हमारा मोमेंट की अगर हमारी कोई वैल्यू है तो वो क्या है? सिर्फ और सिर्फ के है। ना ही तो एक्स एक्सिस पे कोई मोमेंट लाई कर रहा है, ना ही कोई वाई एक्सिस पे मोमेंट लाई कर रहा है। तो जो हमने R one and R two का मोमेंट निकाला है जेड एक्सिस पे, उसका सम किसके इक्वल होगा? के के इक्वल होगा, क्योंकि जेड एक्सिस पे के मोमेंट लाई कर रहा है। ठीक है, क्लियर है इतना? इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो ये जो मैंने इक्वेशंस निकाली है यहाँ पे देखो यही लिखी हुई है, ये मैंने आपको बता दिया कि कैसे आई है। आप चाहो तो यहाँ बुक में साइड में नोट कर सकते हो ताकि आपको याद रहे। क्लियर है? अब हमें क्या करना है, अब हमारा सिर्फ और सिर्फ सॉल्व करने का पार्ट रह गया। अब हम क्या चीज सॉल्व करेंगे, देखो हमें कैसे भी कैसे करके क्या करना है, आर वन और are to की वैल्यू लानी है in the terms of R and K. क्यों लेके आनी है? क्योंकि हम ये दिखाना चाह रहे हैं कि आर को हमने आर वन और are to में रिजोल्व किया है, तो आर वन और are to में रिजोल्व किया है और उसके बहुत सारे तरीके हैं। तो हम ये चीज शो करना चाह रहे हैं आर वन और are to की वैल्यूज को निकाल के कि आर वन और are to की जो भी वैल्यूज आएँगी, उनकी जो भी वैल्यू होगी, मान लो जैसे कि अगर कुछ भी आती है तो उनकी वैल्यूज को अगर मैं चेंज करूँगी तो आर वन और are to की वैल्यू चेंज होती रहेगी, मतलब कि उसकी इनफाइनाइट में वेज है निकालने के लिए। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, आर वन और are to के लिए हमारे इक्वेशंस को हमारे इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे। अब वो कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले तो क्या किया आपने, फ्रॉम इक्वेशन थर्ड, ये minus A R one cos alpha था plus B R two cos beta था, इसको यहाँ रखो, इसको वहाँ ले जाओ, तो ये क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी। अब डिवाइड कर दो इसको ए बी से, तो क्या बन जाएगा, B R two cos beta by A B is equals to A R one cos alpha by A B. B से बी कट जाएगा, यहाँ से ए से ए कट जाएगा, तो ये इक्वेशन बचेगी आपके पास, ठीक है, क्लियर है इतना। अब देखो इतना यहाँ तक आपकी बुक में यहाँ पे ऐसे किया हुआ है। अब हमें क्या करना है, हमें इसको इस इस इक्वेशन में बदलना है। हम इसको इस इक्वेशन में अगर मैं बना दूँ तो मेरे पास आर की वैल्यू आ जाएगी। तो क्या करा आपने, इसको इसके अंदर ऐड कर दिया। फिर आप कह सकते हो कि आपने इसको भी वन से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको भी वन से मल्टीप्लाई कर दिया और दोनों को क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो R one cos alpha plus R two cos beta upon A plus B. अब इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू है आर, ये देखो ये रही, तो आर पुट कर दिया अपॉन ए प्लस बी, यहाँ से एक इक्वेशन आ गई। अब आपने क्या किया, देखो यहाँ से यहाँ से आर वन को R one cos alpha by B था, किसकी इक्वल आ गया, इसकी इक्वल आ गया, तो आर वन कॉस अल्फा किसके इक्वल आएगा, बी वहाँ चला जाएगा, B R by A plus B, R one cos alpha की वैल्यू आ गई। इसी तरह से यहाँ से R two cos beta by A इसके इक्वल है, तो आर टू कॉस बीटा क्या हो जाएगा, A R by A plus B. तो आर वन कॉस अल्फा आ गया, आर टू कॉस बीटा आ गया। अब हम क्या निकालेंगे, आर वन साइन अल्फा और आर टू साइन अल्फा। तो वो कैसे निकलेगा देखिए, अब ये इस इक्वेशन का तो हमने यूज कर लिया, अब हम किसका यूज करेंगे, इस वाले का यूज करेंगे। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ रहा है देखिए, A R one sine alpha, यहाँ से इस वाले से A R one sine alpha plus B R two sine beta is equals to K. देखो यहाँ से इस इक्वेशन को उठाओ, क्या बनेगा ये, R one sine alpha is equals to R two sine beta, ये बनेगा ना। अब आपने क्या किया, इसको सॉल्व करने के लिए इसको ए से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड किया आर वन साइन अल्फा को, और इस वाली टर्म को बी से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड किया। तो इसको डिवाइड करने हमने ऐसे क्यों किया, हमने ऐसा इसीलिए किया ताकि हम इसको ऐड करें तो हमारे पास इस वाली वैल्यू का यूज हो जाए। के वाली वैल्यू का और आर वाली वैल्यू का तो हमने रिजल्ट निकालने के लिए यूज किया, और जिन टर्म्स के इक्वल्स टू में जीरो था उनसे हमने वैल्यूज निकाल ली। यहाँ से हमने इस माइनस को वहाँ ले गए और वहाँ से हमने उस वाले माइनस को वहाँ ले गए। समझ रहे हो ना मेरी बात में क्या कहना चाह रही हूँ कि जो जीरो वाली इक्वेशन है उनसे वैल्यू निकालनी है और बनानी किसके जैसी है, इन वाले टर्म्स के जैसी। तो हमने इसको ए से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, इसको बी से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, अब इन दोनों को ऐड कर दिया। तो ऐड हमने इसीलिए किया था कि A R one sine alpha plus B R two sine beta किसके इक्वल आ जाए, के के इक्वल आ जाए अपॉन ए प्लस बी। तो यहाँ से A R one sine alpha upon A is equals to K by A plus B है, तो ए से कट जाएगा तो आर वन साइन अल्फा क्या आ जाएगा, K upon A plus B.
इसी तरह से यहाँ से B R two sine beta by B है, वो किसकी इक्वल आ जाएगा? बी से बी कट जाएगा, R two sine beta is equals to K upon A plus B. तो आर वन कॉस अल्फा आ गया, आर टू कॉस बीटा आ गया, आर वन साइन अल्फा आ गया, आर टू साइन बीटा आ गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम इनको स्क्वायर करके ऐड करेंगे। तो R one cos alpha, R two sine alpha, इनका स्क्वायर करूंगी क्या बनेगा, R one, R one cos square alpha plus R one sine square alpha. तो आर वन देखो, R one square cos square alpha plus R one square sine square alpha, वो क्या बन जाएगा, R one square into one और is equals to, right hand side की अगर मैं बात करूं तो ये क्या बन जाएगा, B square R square upon A plus B whole square plus यहाँ पे क्या है, K square upon A plus B whole square. तो A plus B whole square क्या आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा और ऊपर क्या बनेगा, B square R square plus K square. ये आ गया, क्लियर है, आर वन स्क्वायर। अब इन दोनों इक्वेशंस का यूज करेंगे तो क्या आ जाएगा, आर टू आ जाएगा, R two square cos square beta plus R two square sine square beta करेंगे तो आर टू स्क्वायर वन बन जाएगा, sine square beta plus cos square beta is equals to one. Right hand side को ऐड करेंगे A square R square upon A plus B whole square plus K square upon A plus B whole square. फिर से ए प्लस बी स्क्वायर को एलसीएम लेंगे और ऊपर क्या बचेगा, A square R square plus K square. तो आर वन स्क्वायर भी आ गया और आर टू स्क्वायर भी आ गया। अब क्या करो, इन दोनों टर्म्स को डिवाइड कर दो। आर वन साइन अल्फा है ना, R one sine alpha upon इसको डिवाइड कर दो किससे, आर वन कॉस अल्फा से। आर वन साइन अल्फा की वैल्यू क्या है, K upon A plus B, और आर वन साइन अल्फा की वैल्यू क्या है, B R upon A plus B. तो ए प्लस बी से ए प्लस बी कट जाएगा तो क्या बचेगा, K by B R. R one से आर वन कट जाएगा, क्या बचेगा, tangent alpha. Tangent alpha is equals to K by B R. इसी तरह से इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, R two sine beta upon R two cos beta is equals to K by A plus B upon A R by A plus B. तो ए प्लस बी से ए प्लस बी कट जाएगा, आर टू से आर टू कट जाएगा, कोस बीटा क्या आ जाएगा, K upon A R, sorry tangent beta क्या आ जाएगा, के अपॉन ए आर। क्लियर है, इतना समझ में आ रहा है आपको? अब हमारा एक पार्ट यहाँ पे हो जाता है प्रूफ। कैसे देखो, अब देखिए टेंजेंट अल्फा की वैल्यू क्या आ रही है, के अपॉन बी आर, और टेंजेंट बीटा की वैल्यू क्या आ रही है, के अपॉन ए आर, और आर वन स्क्वायर की वैल्यू क्या आ रही है, मतलब आर किस किस पे डिपेंड कर रहा है, बी पे, आर पे, के पे और ए पे, और आर टू पे किस पे डिपेंड कर रहा है, ए आर बी एंड के पे। दस if A B R K are given, अगर हमें पता हो ए बी आर के की वैल्यूज पता हो, वन टू थ्री वन की वैल्यूज कुछ भी है, तो जैसे जैसे इनकी वैल्यूज चेंज होगी वैसे वैसे R one, R two, alpha और बीटा की वैल्यू चेंज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये चारों वैल्यूज ही हमारी ए बी आर और के पे डिपेंड कर रही है। तो जैसे जैसे हम ए बी आर के को चेंज करेंगे वैसे वैसे हमारा R one, R two, alpha और बीटा चेंज हो जाएगा। बट अब हमें पता है कि ए और बी तो हमने क्या लिए थे, कोई भी आर्बिट्रेरी पॉइंट्स लिए थे ना, अपनी मर्जी से हमने कोई भी आर्बिट्रेरी पॉइंट्स ले लिए थे, but A and B arbitrary, hence there are infinite number of ways in which the system can be replaced by the two force. Let AC and ABD represented the forces R1 and R2. तो ये क्या कहना चाह रहे हैं कि हमने A और B अपनी मर्जी से कोई भी पॉइंट्स चूज कर लिए थे, जैसे जैसे हम इनकी वैल्यूज को चेंज करेंगे वैसे वैसे हमारा R1 और R2 चेंज हो जाएगा। मतलब कि जैसे जैसे मैं एंगल चेंज करूंगी, अगर वो एंगल 45 था तो R1 की वैल्यू कुछ और थी, अगर वो एंगल 30 हो जाएगा तो R1 कहीं और लाई करेगा, अगर वो डिस्टेंस कम था तो R1 कहीं और लाई कर रहा है, अगर वो डिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगा तो R1 कहीं और लाई करेगा, अगर वो B कम था, अगर वो ज़्यादा हो जाएगा तो R2 चेंज हो जाएगा। तो मतलब इसको R1 और R2 में रिड्यूस करने के बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ वेज हैं R को R1 और R2 में रिड्यूस करने के। समझ आ गई आपको बात? तो यहाँ पे हमारा एक पार्ट होता है प्रूफ। हमने कैसे किया इसको, सबसे पहले हमने डायग्राम बनाया, ओ जेड एक्सिस के अलोंग हमने आर ली, आर के साथ अलोंग विद द कपल के लिया, उसको हमने आर वन और are to में रिड्यूस किया। एक एंगल बना रहा था अल्फा और एक एंगल बना रहा था बीटा। हमने ओ जेड के अलोंग पर इसके कंपोनेंट्स को लिखा, फिर हमने मोमेंट निकाला, दोनों के मोमेंट्स को ऐड किया और फिर यहाँ से हमने चारों की वैल्यूज निकाली, R one sine alpha, R two sine beta, R one cos alpha, R two cos beta. यहाँ से हमने स्क्वायरिंग और एडिंग करके R one square, R two square, tangent alpha, tangent beta निकाला, जहाँ से हमें पता चला कि जैसे जैसे हम ए बी आर और के को चेंज करेंगे वैसे वैसे हमारे पास R one, R two, alpha और बीटा चेंज हो जाएंगे और इस वजह से हमारे पास are to और are to, are को आर वन और are to में रिड्यूस करने के बहुत सारे नंबर ऑफ वेज हैं। ठीक है, क्लियर है, डन। कोई भी ना समझ में आए तो प्लीज पूछ लेना। अब हम देखते हैं इसका सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट में हमें ये प्रूव करना था कि जो हमारी ये फोर्सेज हैं आर वन और are to, वो क्या फॉर्म कर रही हैं, एक टेट्राहेड्रन। तो देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि टेट्राहेड्रन होता क्या है। टेट्राहेड्रन क्या होता है कि जिसका बेस तो क्या हो, बेस में तो क्या होता है, एक ट्रायंगल होता है और एक पॉइंट होता है। देखो जैसे मैं आपको बताती हूँ, ये एक ट्रायंगल है, मान लीजिए ये अगर एक ट्रायंगल है ऐसे, तो अगर मैं ऐसे कहूँ कुछ इस टाइप से, ये देखो, अगर ये ट्रायंगल के तीनों पॉइंट पे ऐसे ज्वाइन हो जाए ऐसे, या फिर आप एक सपोज करो कि ये ट्रायंगल ऐसे बन रहा है, ये ट्रायंगल ऐसे बन रहा है, देखो दिख रहा है आपको, ये ट्रायंगल ऐसे बन रहा है ऐसे, ठीक है। तो जिस एक पॉइंट से इस, ये तीनों ट्रायंगल के कॉर्नर्स को मीट कर रहा है, तो जो ये शेप बनेगी वो क्या शेप बनेगी, एक टेट्राहेड्रन बनेगी। ठीक है, कुछ कुछ समझ में आया आपको? देखो अगर मैं इस, इसकी बात करूं तो जैसे ये अगर मान लो एक ट्रायंगल है, ठीक है? तो एक पॉइंट डी है, अब हम थ्री डी को इसमें डिनोट नहीं कर सकते, ऐसे रिप्रेजेंट नहीं कर सकती ना मैं आपको थ्री डी चीज नोटबुक में। तो अगर वो पॉइंट यहाँ पे है तो ये पॉइंट भी इससे मैच होना चाहिए, ये पॉइंट भी इससे मिलना चाहिए और ये पॉइंट भी इससे मिलना चाहिए। तो ये हमारा क्या बन जाता है, एक टेट्राहेड्रन की शेप बन जाती है। क्लियर है कि टेट्राहेड्रन क्या होता है? अब इस ट्रायंगल, अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये हमारा टेट्राहेड्रन कैसे बनेगा? उन्होंने क्या कहा था कि जिन फोर्सेस में आपने उसको रिजोल्व किया है, जब फोर्सेस में आप उसको रिजोल्व करोगे तो वो फोर्सेस क्या बना रहे हैं, एक टेट्राहेड्रन बना रहे हैं, टेट्राहेड्रन बना रहे हैं। तो देखो मैंने क्या किया, इसको ज्वाइन कर दिया ऐसे। अब ये ए बी सी तो क्या बन गई, ट्रायंगल बन गई, और डी इसका क्या है, बाहर वाला पॉइंट है, बाहर वाला पॉइंट है तो हम इसको ऐसे ज्वाइन कर देंगे। तो इसका मतलब ये एक क्या बन रहा है, टेट्राहेड्रन बन रहा है। तो अब देखो टेट्राहेड्रन का वॉल्यूम क्या होता है, टेट्राहेड्रन के वॉल्यूम का निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, one by three area of triangle ABC की जिस ट्रायंगल की आप बात कर रहे हो, और साथ में परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम जिस पॉइंट से आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस ले रहे हो, यानी जो आपका बाहर वाला पॉइंट है, यहाँ पे जैसे हमारा बाहर वाला पॉइंट डी है, तो डी से ए बी सी पे क्या परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, वो उन दोनों की मल्टीप्लिकेशन क्या बन जाती है, हमारे वॉल्यूम बन जाता है किसका, टेट्राहेड्रन का। क्लियर है? अब देखिए एरिया क्या होता है ट्रायंगल एबीसी का, half into base into height. अब मैं बेस की बात करूं तो देखो इसका बेस क्या होगा, इस वाले ट्रायंगल का बेस क्या होगा, ए बी होगा, और इसकी हाइट क्या होगी, ए सी होगी। क्यों होगी ऐसे, क्योंकि हमने आर वन इसके एक्स एक्सिस पे जेड एक्सिस को परपेंडिकुलर लिया हुआ है ना, तो ये हमारे परपेंडिकुलर का काम करेगा, परपेंडिकुलर का काम करेगा, तो ये बेस बन गया और ये हमारी क्या बन गई, हाइट। तो इस ट्रायंगल में ए बी तो बेस है और ए सी क्या है, हाइट। तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, half into A B into A C. अब बात करते हैं हम हाइट की, तो देखो देखो हम बात करते हैं हाइट की, तो हाइट हमारे पास यहाँ पे जो मेन पॉइंट है वो समझने का है। देखिए हाइट के लिए क्या किया मैंने, एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस डी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, उसको मैंने नाम दे दिया पी, क्योंकि मुझे डी से परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए ए बी सी ट्रायंगल पे, तो मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया पी। तो मुझे डी पी निकालना है, तो इस ट्रायंगल में ये इसका बेस है, ये इसकी हाइट है, मैं लिख सकती हूँ इसको D P is equals to B D and sine of angle between. देखो अब ये वाला एंगल मुझे नहीं पता ना क्या है, तो मैं इसको लिख सकती हूँ sine of angle between B D and B P. तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ ना, हम किसकी बात कर रहे हैं, डी पी की, D P is equals to B D sine of angle between किस किस के बीच में, B D and B P के बीच में। ठीक है, क्लियर है। अब देखो जो बी पी है, बी पी, अब are to को मैंने कैसे लिया था, बुक के पीछे वाली तरफ लिया था, ऐसे लिया था ना, तो आ, जो हमारी are to है वो पीछे वाली तरफ है, तो हमारा परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, जो ये डी पॉइंट है, ये डी पॉइंट हमारा कहीं बाहर लाई करेगा, यहाँ पे तो नहीं लाई करेगा, तो जो ये बी पी है वो क्या रहेगा, एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर रहेगा, यानी कि एक्स एक्सिस पे जितनी भी लाइंस हम ड्रॉ करेंगे वो सारी परपेंडिकुलर रहेंगी, यानी कि ये एक्स एक्सिस पे जितनी भी लाइंस है सबके परपेंडिकुलर रहेगा ना।
अगर ऐसे है तो ये अगर मैं यहाँ से लूँ, यहाँ से लूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सब पे परपेंडिकुलर ही रहेगा। तो मैं बीपी को किससे रिप्लेस कर सकती हूँ? ट्रायंगल एबीसी से भी रिप्लेस कर सकती हूँ, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तब भी परपेंडिकुलर ही रहेगी ये। और अगर मैं इसको एसी से रिप्लेस कर दूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये प्लेन तो हमारा सेम ही है ना। अब हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास वैल्यू एसी की है। तो मैंने क्या किया, बीपी को रिप्लेस कर दिया किससे, एसी से। तो मैं अगर बीपी को एसी से रिप्लेस करूंगी तो ये मेरा क्या बन जाएगा, DP is equals to BD sine of angle between BD and AC. अब बीडी क्या है, बीडी क्या है आर टू, और एसी क्या है R one. R one angle कितना बना रहा है अल्फा, आर टू एंगल कितना बना रहा है बीटा। तो मैं इसको लिख सकती हूँ DP is equals to BD sine of alpha plus beta और beta plus alpha, alpha plus beta लिख लेना, ठीक है। तो ये हमारे पास डीपी की वैल्यू आ गई, तो ये डीपी की वैल्यू ऐसे आई, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ए बी की वैल्यू पुट करनी है, सबकी वैल्यूज पुट करनी है। ए बी क्या है, A plus B, A plus B, A C क्या है, ए सी है हमारा R one, R one upon two, B D क्या है, B D R two, sine alpha plus beta, इसकी मल्टीप्लाई करो क्या बन जाएगा, one by six R one R two A plus B sine alpha plus beta. अब क्या करना है, sine A plus B sine A cos B plus cos A sine B. Sine alpha की वैल्यू यहाँ से आर वन को मल्टीप्लाई कर दो अंदर, तो आर वन साइन अल्फा बन जाएगा, आर टू को मल्टीप्लाई कर दो, ये सारी वैल्यूज आ जाएंगी। आर वन साइन अल्फा क्या है, K by plus B, R two cos beta कितना है, R two cos beta A R by plus B, R one cos alpha B R by plus B, R two sine beta K by A plus B. सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर दी। पुट करने के बाद यहाँ पे आपने इसको एलसीएम लेके सॉल्व कर दिया। सॉल्व करोगे तो K R by A plus B का होल स्क्वायर बनेगा, साथ में ये ए प्लस बी बनेगा, ये दोनों का स्क्वायर, ये स्क्वायर कट जाएगा, क्या बचेगा K R by six. K भी कॉन्स्टेंट है, आर भी कॉन्स्टेंट है, सिक्स भी कॉन्स्टेंट है। के हमारा कपल है, आर हमारी फोर्स है, सिक्स हमारा कॉन्स्टेंट वैल्यू है ही। तो ये सारी कॉन्स्टेंट वैल्यू होने की वजह से जो हमारा वॉल्यूम था टेट्राहेड्रन का वो क्या आ गया, कॉन्स्टेंट। तो यही आपको इसमें प्रूव करना था। रिजल्ट थोड़ा सा लेंथी जरूर है बट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये और एक जो मैं आपको अभी नेक्स्ट करवाऊंगी वो, तो इन दोनों को प्लीज मत छोड़ के जाना, प्लीज जरूर कर लेना, ठीक है। अगर आपको इस भी आर्ट, इस आर्टिकल में कुछ भी नहीं समझ में आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। See you guys in the next video. Till then, bye bye, take care, keep watching, keep studying and do subscribe my channel. And if you like the video, please share with your friends. Bye bye.